हे जय Hind everyone, welcome back our YouTube channel topper Gyan academy. तो Coast guard Navik GD का जो आप सभी का एग्जाम है वो आप सभी का एग्जाम कब होगा और आप सभी के एग्जाम को लेकर जो भी जरूरी खबरें हैं वो आप सभी को बात करने वाले हैं। एग्जाम डेट कंफर्म है, एडमिट कार्ड कब आएगा, इलेक्शन की वजह से एग्जाम डिले तो नहीं होगा, सारी बातें करेंगे, ठीक है। और साथ में यहाँ पर आपका डीबी का एग्जाम आप सभी का इस बार नहीं होने वाला, फॉर्म नहीं आने वाले। नेक्स्ट अटेम्प्ट जैसे ही आएगा आपके फॉर्म फिलअप होंगे, यानी कब आएगा वो मैं आपको बता दूंगा। तो सभी लोग आप सभी को ये नोटिफिकेशन वाला पीडीएफ दिखा देते हैं, कहते हैं कि भाई मिड या फिर एंड अप्रैल में आपका एग्जाम होगा। क्या मिड या फिर एंड अप्रैल में आपका एग्जाम हो सकता है, वो आपको सभी को पता होना चाहिए, वो आपको यहाँ पर बात करता हूँ मैं। और दूसरी चीज़, पिछली बार आप सभी का एग्जाम कब हुआ था वो आपको पता होना चाहिए। लास्ट टाइम आपका जो टाइम चल रहा है ना, ये टाइम था एग्जाम का, यानी कि आपके मार्च के लास्ट में, लास्ट मार्च को आपका एग्जाम हो रहा था लास्ट दो साल से, ठीक है। सत्ताईस तारीख, अट्ठाईस तारीख, सत्ताईस मार्च, अट्ठाईस मार्च, उनतीस मार्च को आपका एग्जाम होता था Coast guard का। इस बार due to elections and other चीज़ों की वजह से आपके जो एग्ज़ाम है वो डिले कर दिया गया है, ठीक है, क्योंकि अभी नेवी की भर्ती आएंगी, उसके एग्ज़ाम होंगे, सारे प्रोसेस होगी, ठीक है, उसकी वजह से ये थोड़ा सा डिले कर दिया गया है, ठीक है, उनको जल्दी नहीं करना। तो अब बात करते हैं आप सभी का एग्ज़ाम एग्जैक्टली कब होगा। अगर मेरे अकॉर्डिंग बात करते हैं तो आप सभी का एग्ज़ाम मिड या फिर एंड में दो तरीके से हो सकता है, ठीक है। या तो आप सभी का जो एग्ज़ाम है आपको मैं क्लियरली बता देता हूँ, आपका एग्ज़ाम करा दी जाए लगभग ग्यारह बारह अप्रैल से, बारह अप्रैल को आप सभी का एग्ज़ाम करा दिया जाए, बारह अप्रैल को। अगर यहाँ पर नहीं होता तो आप सभी का एग्ज़ाम होगा बीस अप्रैल के आसपास। आप कहेंगे भाई आप सभी को कैसे पता है, मैं वो डेट बता रहा हूँ जिसमें इलेक्शंस नहीं है, ठीक है, इलेक्शन से बची हुई डेट है, ठीक है, क्योंकि लगभग पंद्रह सोलह अप्रैल को इलेक्शन है, उससे पहले पहले ये अगर ये निपटाते हैं तो आप सभी का बारह अप्रैल को एग्जाम हो जाएगा शुरू, ठीक है। दोबारा से बता देता हूँ, एग्जाम अगर इलेक्शन से पहले कराएंगे ग्यारह से बारह अप्रैल से ये एग्जाम शुरू करा देंगे। अगर ये मिड में करा सकते हैं ना, मिड में, तो भाई लगभग बीस अप्रैल को आप सभी का एग्जाम होने वाला है, बीस अप्रैल को। अगर ये मिड अप्रैल में ही कराएंगे जैसे उन्होंने कहा है। अगर एंड की बात करते हैं तो आप सभी का फिर एक मई पहुंच जाएगा एग्जाम, एक मई, ठीक है। तो आपको बता दें अगर किसी वजह से एग्जाम आप सभी का होता है ग्यारह तारीख को, तो आपके लगभग एक अप्रैल से एडमिट कार्ड आ जाएंगे, एक अप्रैल से, क्योंकि आपके जो एडमिट कार्ड है ना वो दस दिन पहले एग्जाम डेट एंड सिटी आ जाती है। आप कहेंगे भाई आप सभी को एग्जैक्ट डेट तो पता नहीं, वीडियो बनाने चल जाते हैं भाई, वो Coast guard पर निर्भर करता है, डिपेंड करता है, आपको एक्सपेक्टेड एक आइडिया दे देते हैं। तो मोटा मोटी बात करता हूँ, आप सभी के पास में पंद्रह से बीस दिन है एग्जाम की तैयारी के लिए।
अगर एग्जाम जो डेट मैंने बताई उसको होता है, अगर होता है मई में तो आप सभी के पास थर्टी डेज है। कितने? थर्टी डेज हैं, तो आप लोग उसके हिसाब से तैयारी करें, वरना आप सभी के पास में ट्वेंटी डेज है या फिर उससे कम या फिर ज़्यादा, ठीक है। तो बीस दिन के हिसाब से कर लें या फिर तीस दिन के हिसाब से। आप लोग अपने एग्जाम में आज से एक तो मॉक टेस्ट शुरू कर दें, मॉक शुरू कर दें। अगर सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, जितना सिलेबस हो उसके मॉक लगाएं, उसकी प्रैक्टिस करें हर रोज़, या फिर आप लोग दो दिन में एक मॉक लगा सकते हैं, ठीक है। और जीडी का एग्जाम है तो नंबर दो पॉइंट आता है फिजिक्स और आप सभी का मैथ्स की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि उस पचास में से अगर आप लोग थर्टी प्लस मार्क्स ले आते हैं ना, थर्टी प्लस कम से कम बात करूँ मैं थर्टी प्लस, तो आप सभी के लिए बहुत अच्छे मार्क्स बन जाएंगे भाई, बहुत अच्छे वाले मार्क्स बन जाएंगे। अगर आपको ज़्यादा ला सकते हैं ना तो वो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो आपको ये बताना था। आ, और कट ऑफ क्या रहेगी? कट ऑफ जो लास्ट टाइम कट ऑफ थी ना उसके प्लस दो नंबर ही रहेगी, कम नहीं रहेगी, प्लस दो नंबर, प्लस दो नंबर पिछली बार से, ठीक है, याद रख लेंगे। माइनस तो होनी नहीं है, प्लस के दो नंबर आप लोग ऐड कर लेंगे, वही आप सभी की सेम कट ऑफ रहने वाली है। क्या आ गई थी क्या नहीं गई थी आप लोग वीडियो देख सकते हैं। हाँ, एक चीज़ और ध्यान रख लेंगे, आज से TOPPER GYAN ACADEMY Telegram जो है ना, वहां पर मैं आप सभी को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू कर दूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्विज, इंपॉर्टेंट चीज़ों की क्विज शुरू कर दूंगा, साथ में पीडीएफ भी शुरू कर दूंगा, और प्रीवियस ईयर भी आपके वहीं पर है, प्रीवियस ईयर भी आप सभी के यहीं पर है, आप लोग जाकर ज्वाइन कर सकते हैं प्रीवियस ईयर यहाँ पर Coast Guard, ठीक है। पच्चीस मार्च को Coast Guard का पेपर, छब्बीस मार्च का Coast Guard का पेपर, सत्ताईस मार्च का Coast Guard का पेपर, दो दिसंबर का Coast Guard का पेपर, दो दिसंबर, ठीक है, एग्जाम रिव्यू एंड आप सभी का तीन दिसंबर, चार दिसंबर, आप लोग जाकर इसको ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप लोग जाकर डायरेक्ट सर्च कर लें, ठीक है, क्या कर लें, जाकर डायरेक्ट सर्च कर लें TOPPER GYAN ACADEMY, Telegram पर आपको मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लें। जय हिंद दोस्तों, ठीक है।